साल 2024 धीरे धीरे समाप्त हो रहा है, धीरे धीरे खत्म हो रहा है। ज्योतिष के सबसे शुभ ग्रह देवगुरु बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, यानी कि उल्टी चाल चलने वाले हैं। और गुरु के क्या परिणाम होंगे, क्या रिजल्ट होंगे आपकी राशि के लिए, ये मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। गुरु का ये परिवर्तन हमारी दीपावली को कैसे इफेक्ट करेगा, हमारी दीपावली को कितना बेहतर बनाएगा, ये सब भी मैं आपको बताऊंगा। दीपावली के आसपास गुरु और शुक्र का दृष्टि संबंध बनेगा, दोनों ग्रह एक दूसरे को एक दूसरे से सातवें देखेंगे तो ये लक्ष्मी नारायण राजयोग बन जाएगा। ये संयोग, ये शुभ समय कभी-कभी आता है जब देवगुरु बृहस्पति और शुक्र एक दूसरे को देखे, और वो भी दीपावली के शुभ अवसर पर। बृहस्पति ज्ञान, धर्म, सुख, संतान, जीवन का हर सुख देते हैं। गुरु के पास तीन दृष्टियां हैं। गुरु जिस घर को देखते हैं अपनी दृष्टि से उसका भला कर देते हैं, जिस ग्रह को देखते हैं उसका भला कर देते हैं, जिस राशि को देखते हैं उसका भला कर देते हैं। ये परिवर्तन वृषभ राशि में हो रहा है। 9 अक्टूबर सुबह 10 बजे लगभग वृषभ राशि में वक्री होंगे देव गुरु बृहस्पति और 5 फरवरी तक वक्री रहेंगे। नवरात्रि के शुभ दिनों में देवगुरु बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, तो 13 अक्टूबर से 7 नवंबर तक गुरु और शुक्र एक दूसरे के आमने सामने होंगे, यानी एक दूसरे को सातवीं दृष्टि से देखेंगे। यहीं पर बनेगा लक्ष्मी नारायण योग। और दीपावली में आपको लक्ष्मी ही चाहिए होती है, और लक्ष्मी जब नारायण के साथ आ जाएं, भगवान विष्णु के साथ आ जाएं, तो फिर आती हैं लेकिन जाती नहीं है। इन दोनों का मिलन, इन दोनों का एक दूसरे को देखना आपके लिए सुख लेकर आएगा, धन लेकर आएगा। वृषभ राशि के तीनों नक्षत्र कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, ये तीनों नक्षत्र सूर्य, चंद्र, मंगल के हैं और गुरु के ये तीनों मित्र हैं। तो गुरु बुरा तो कुछ नहीं करेंगे, सब अच्छा ही अच्छा, मंगल ही मंगल करने वाले हैं। वक्री ग्रह जो है वो उच्च ग्रह के समान फल देता है। अब जानते हैं कि आपको क्या मिलने वाला है, आपकी राशि को क्या मिलने वाला है। ये जानकारी चंद्र राशि पर आधारित है और मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर Sachin Pandit. बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं आपका। आपके कोई प्रश्न है, आपकी कोई समस्या है तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। देखिए, मैं वीडियो को शुरू करने से पहले ही आपको बता दूं, गुरु जो वक्री हो रहे हैं ये गोचर में हो रहे हैं। आपकी जन्म कुंडली में गुरु और अन्य ग्रहों की स्थिति क्या है ये आपको पता है, मुझे नहीं पता। अच्छे या बुरे परिणाम, रिजल्ट का कम या ज़्यादा मिलना आपकी जन्म कुंडली पर ही निर्भर होगा। सिर्फ वीडियो देख लेना और सब कुछ हो जाना ऐसा संभव नहीं है। तो इसलिए कहते हैं हम बार-बार अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए ताकि आपको सही रिजल्ट मिल सके। चलिए, अब गुरु का वक्री होना आपको क्या परिणाम देने वाला है इसको हम विस्तार से जानते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए गुरु सप्तम भाव में वक्री होंगे। गुरु द्वितीय और पंचम के स्वामी हैं। राशि चक्र की आठवीं राशि है। मंगल स्वामी होते हैं। गुरु और मंगल की वैसे तो अच्छी दोस्ती है। वक्री हो रहे हैं आपके सप्तम हाउस में।
और जब गुरु वक्री होंगे उस समय में आपकी राशि के स्वामी मंगल नीच राशि में होंगे और नीच राशि में होने से जो गुरु है ना वो आपके लिए धन देने वाले ग्रह हैं, क्योंकि सेकंड हाउस के मालिक हैं। तो धन देने वाला ग्रह जब वक्री हो जाए तो पैसों के मामले में परेशानी तो होगी और राशि का स्वामी स्वयं नीच राशि में चला गया मंगल, तो मेहनत से पैसा मिलेगा, मेहनत बढ़ेगी, मान सम्मान इज्जत में गिरावट आ सकती है, थोड़ी डिसरिस्पेक्ट हो सकती है आपकी। मान सम्मान पर, इज्जत पर, बात पर चोट लगेगी, ऐसा कह सकते हैं। आप थोड़े से फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, आपकी जो मेहनत है ना वो ज़बरदस्त तरीके से बढ़ने वाली है। जिससे आप उम्मीद लगा के बैठे थे कि इस व्यक्ति से मुझे कुछ मिल जाएगा, मैंने इस व्यक्ति की बहुत मदद की थी पिछले दिनों में, अब ये मेरी कोई मदद कर देगा या कर देगी, तो भाई वहीं पे आप फेल हो जाएंगे। आपने जिससे उम्मीद लगाई वही व्यक्ति आपको बाय बाय बोल देगा, हम नहीं करते भैया, तुमने कर दी, तुम्हारी गलती, हम अब तुम्हारी कोई मदद नहीं करेंगे, ना मन से करेंगे, ना धन से करेंगे, ना तन से करेंगे। तो यहाँ पर आपको एक झटका लगने वाला है कि जिससे की थी उम्मीद उसी ने दे दिया धोखा। आपके जो डेली प्रयास है, हर इंसान डेली कुछ ना कुछ काम करता है, उससे आपको लाभ कम मिलेगा, यानी आपकी कोशिशें, आपकी मेहनत सफलता कम देंगी। जितना रिजल्ट चाहते हैं उतना नहीं मिलेगा, निराशा होगी। शनि की ढैया भी है तो मन में एक असंतोष, एक डर भी रहेगा, डिप्रेशन भी हो सकता है। गुरु जो हैं वो सप्तम दृष्टि से आपके फर्स्ट हाउस को देख रहे हैं, यानी वृश्चिक राशि को देख रहे हैं, तो बल तो मिलेगा, गुरु की दृष्टि लग्न पर जाएगी, थोड़ी बहुत ताकत तो मिलेगी, पर गुरु कमज़ोर हैं, वक्री हैं, तो खुद की मेहनत पे आपको ज़्यादा भरोसा करना पड़ेगा। तो ग्रहों का ज़्यादा सपोर्ट आपके साथ नहीं है, आप ऐसा समझ सकते हैं। भागदौड़ के साथ साथ इनकम छोटी मोटी बढ़ेगी, परेशानी के बाद लाभ होगा, रिश्तों में विश्वास रखें, जितने धार्मिक होंगे उतना धन लाभ होने वाला है। शान और शौकत को बनाए रखने के लिए आपको उपाय और मेहनत दोनों करने पड़ेंगे। उपाय के लिए क्या करना पड़ेगा, भगवान शिव की आराधना करिए और केसर का टीका प्रतिदिन माथे पर लगाइए। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत नहीं हैं, दिक्कत है आपकी जन्म कुंडली में सितारों में, तो फिर आपको ज़्यादा परेशानी भी हो सकती है वृश्चिक राशि वालों। तो मैं यही कहूँगा, सबसे पहले अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए, अपने नौ ग्रहों को मजबूत बनाइए। जो ग्रह अच्छा है उससे लाभ लीजिए, जो खराब है उसको और अच्छा बनाकर लाभ लीजिए। बिना जन्म कुंडली को सही किए अच्छे रिजल्ट की उम्मीद मत करिएगा। देखिए, वीडियो बनाना और वीडियो आपका देखना, ये इस बात की गारंटी नहीं है कि आपको सब कुछ मिल जाएगा। मिलेगा आपको तभी जब आपके ग्रह अच्छे होंगे।
जब आपकी जन्म कुंडली मजबूत होगी, ग्रह अच्छे होंगे, तो आपको बिना कहे सब कुछ मिलता चला जाएगा। अच्छे ग्रह आपके लिए अच्छा रास्ता अपने आप बना देंगे, बुरे ग्रह आपको बुराई में गिरा देंगे। फ़र्क सिर्फ इतना है। तो ग्रहों को अच्छा बनाइए और अपनी ज़िंदगी में मिठास लेके आइए। अगर आप मुझसे अपनी कुंडली कुंडली दिखवाना चाहते हैं, अपनी कुंडली के बारे में जानकारी चाहते हैं, तो आपको इन नंबरों पर संपर्क करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक करानी पड़ेगी। बस ध्यान इस बात का रखिएगा कि जो कुछ मैं आपको बताऊं उसको करना भी है। कई लोग क्या कहते हैं, कंसल्टेंसी ले लेते हैं लेकिन उपाय नहीं करते। तो फ़ायदा तो तभी होगा जब आप उपाय करेंगे। अब आपकी किस्मत कितनी अच्छी है, कितनी ख़राब है, ये आपको पता है। अगर किस्मत में दिक्कत है तो जल्दी अपनी जन्म कुंडली की जांच करा लीजिए। राधे राधे।